ये तस्वीर किसी Bollywood की अभिनेत्री की नहीं, लेकिन अभिनेत्री बनने के कई मौके तस्वीर में दिख रहा ये चेहरा ठुकरा चुका है और वर्तमान में himachal की वादियों में HAS अधिकारी के तौर पर अपनी सेवाएँ दे रहा है, जिनका glamorous look लगातार अब चर्चा बना हुआ है और कई लोगों को विश्वास ही नहीं होता कि ये glamorous look वाली अधिकारी कोई हीरोइन नहीं है। oshin sharma की वर्तमान में पोस्ट की जाने वाली तस्वीरें लगातार चर्चा का विषय बनी हुई हैं। इससे पहले भी oshin sharma काफी बार सुर्खियों में रह चुकी हैं। वर्तमान में oshin sharma himachal Pradesh के नागर कुल्लू में असिस्टेंट कमिश्नर कम BDO के पद पर कार्यरत हैं। ओशिन ने himachal प्रशासनिक सेवा की परीक्षा में 10वां रैंक हासिल किया था। ओशिन इससे पहले कई बार सरकारी नौकरी के लिए प्रयास कर चुकी थी और कई परीक्षाएँ भी दी। एक बार तो उनका सिलेक्शन सिविल सर्विस के लिए होते रह गया और महज 5 नंबरों से पिछड़ गई, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और वर्ष 2019 में उनका सिलेक्शन BDO के लिए हो गया। BDO बनने के बाद भी ओशिन ने अपनी तैयारी नहीं छोड़ी और आखिरकार दूसरे प्रयास में HAS परीक्षा में उनका चयन हुआ और 10वां रैंक हासिल किया। oshin sharma की जितनी भी सोशल मीडिया में चर्चाएँ होती हैं, उनके इंस्टाग्राम, फेसबुक और यूट्यूब पर खूब तारीफ में कसीदे पड़े जाते हैं। oshin sharma लगातार glamorous look और खूबसूरती को लेकर अब चर्चा में रहती हैं। ओशिन सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहती हैं और उनके फॉलोअर्स की संख्या भी काफी खासी है। oshin sharma दिखने में किसी मॉडल या एक्टर से कम नहीं लगती। यही कारण है कि उन्हें फिल्मों में काम करने का ऑफर भी आया, लेकिन परिवार वालों को पसंद न होने की वजह से उन्होंने ये रास्ता नहीं अपनाया और कड़ी मेहनत के बाद एक अधिकारी बन गई। बता दें कि मूल तौर पर oshin sharma himachal Pradesh के जिला कांगड़ा के रहने वाले हैं। उनका ज्यादातर वक्त शिमला में बीता है। वहीं मीडिया को दिए गए साक्षात्कार में कई बार ओशिन ने बताया कि वे डॉक्टर बनना चाहती थी और जब कॉलेज में थी तो पॉलिटिक्स की तरफ उनका रुझान हुआ था। छात्र राजनीति में भी वो एक्टिव रही और पढ़ने लिखने में वे काफी होशियार थी, तो उन्हें फैमिली ने सिविल सर्विसेज की कैरियर की सलाह दी, जिसके बाद उन्होंने अपना लक्ष्य सिविल सर्विसेज में रखा और तैयारी की। इसी बीच उन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी में केमिस्ट्री में पोस्ट ग्रेजुएशन किया और उसके बाद सिविल सर्विसेज की तैयारी कई घंटे चंडीगढ़ में ही रहकर की। oshin sharma सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहती हैं, ये बात पहले भी बता चुके हैं, लेकिन उनकी अदाओं से हर कोई वाकिफ है। इतना ही नहीं, जितना ये glamorous look नजर आता है प्रशासनिक काम को लेकर, उतनी ही ज्यादा oshin sharma सुर्खियों में रहती है। ओशिन समाज सेवा के लिए भी काम करती हैं और लगातार इसमें भी दिलचस्पी दिखाती है। कुछ वक्त पहले लाडली फाउंडेशन ने उन्हें अपना ब्रांड एम्बेसडर भी बनाया है। वे कहती हैं कि असफलता से भी कभी निराश नहीं होना चाहिए, क्योंकि वे हमें बहुत कुछ सिखाती हैं। लेकिन glamorous look में नजर आने वाली इस अधिकारी की लाइफ का लव एंगल भी काफी चर्चा में रहा था और आज भी कई लोग कहते हैं कि उनकी अधूरी प्रेम कहानी का दुखद अंत हुआ है। लेकिन उम्मीद है कि शायद वक्त के साथ ओशिन जैसे कैरियर में आगे बढ़ रही हैं और बुलंदियां हासिल कर रही हैं, तो वक्त के आगोश से मिले कुछ घाव भी भर जाएंगे। रिपोर्ट Apna Gazab. ये तस्वीर किसी Bollywood की अभिनेत्री।